Hello friends, Smriti kitchen में आपका स्वागत है। तो आज हम आपको banana batenge बिना मोल्ड के गुजिया, जो कि आप झटपट इसोली बना सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, हम झटपट रेसिपी को शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने यहाँ पे 200 ग्राम के करीब खोया लिया है, तो इसको अब हम फ्राई कर लेंगे। तो पैन भी गर्म हो गया है, तो चलिए हम खोया को इसमें फ्राई कर लेते हैं। आधा कटोरी चीनी मिला लेंगे। चीनी आप अपने स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा रख सकते हैं।
अब मैं यहाँ पे थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल दूँगी, जिससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। अब मैं यहाँ पे थोड़ा सा नारियल का बुरादा तीन से चार चम्मच डाल दूँगी, जिससे इसका टेस्ट और भी अच्छा आएगा। ये लगभग हो गया है, तो अब मैं इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देती हूँ। अब मैं आटा लगा के तैयार कर लूँगी। तो हमने यहाँ पे डेढ़ कटोरी के लगभग Maida ले लिया है। अब मैं इसमें आधा कटोरी के लगभग Refind Oil मिला लूँगी। हम Refind Oil थोड़ा-थोड़ा करके मिलाएंगे ताकि आटे में अच्छे से मिक्स हो जाए।
हमने आटे को अच्छी तरह से मिला लिया है। ये देखिए अच्छी तरह से बंध रहा है। तो चलिए अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके एक कड़ा सा डो बना करके तैयार कर लेंगे। ये देखिए हमने ये आटा लगा करके तैयार कर लिया है। तो अब इसको हम 10 से 15 मिनट के लिए ढक के छोड़ देते हैं ताकि आटा अच्छे से सेट हो जाए। 15 मिनट के करीब हो गया है। तो देखिए आटा भी अच्छे से सेट हो गया है। तो इसको अच्छी तरह से मिला लेंगे। हमने लोई भी इसका बना के तैयार कर लिया है। तो चलिए इसको हम बेलना शुरू करते हैं। ये देखिए इस तरह से हम इसको पतला बेल लेंगे। ये देखिए हमने इसको पतला बेल लिया है। तो ये हमने एक ग्लास लिया है, इसको इस तरह से कट कर लेंगे। ये देखिए अब मैं पूरी के ऊपर थोड़ा सा खोया रख लूँगी और इसके चारों तरफ मैं पानी लगा लूँगी, जिससे कि ये अच्छे से फोल्ड हो जाए और चिपक जाए। ये देखिए इस तरह से अब मैं इसको फोल्ड कर लूँगी। अब मैं एक फॉक की सहायता से इस तरह से इसको दबा दूँगी। तो देखिए इस तरह से इसको हम दबा देंगे। ये बहुत ही सुंदर डिजाइन इसमें बन जाता है और बिना मोल्ड के हम झटपट गुजिया बना करके तैयार कर लेंगे। ये देखिए कितना अच्छा ये बन के तैयार हुआ है। इसी तरह से हम और भी गुजिया बना करके तैयार कर लेंगे। ये देखिए बिना मोल्ड के हमने बहुत सारे गुजिया बना करके तैयार कर लिया है। तो चलिए अब इसको हम तल लेते हैं। तेल अच्छा खासा गर्म हो गया है। तो एक एक करके अब हम गुजिया को इसमें डाल लेंगे और इसको धीमी आंच में तल लेंगे।
अब हम एक एक करके गुजिए को पलट लेंगे। ये देखिए, इसको आराम से धीरे धीरे करके पलटेंगे ताकि तेल ना छटक जाए। ये देखिए, ये लगभग हो गया है। तो अब एक एक करके एक बर्तन में इसको हम निकाल लेंगे। तो ये देखिए, हमने सारे गुजिए तल करके तैयार कर लिए हैं। तो इस होली आप ज़रूर इस तरह से गुजिया बनाइए झटपट बिना मोल्ड के। अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल Smriti kitchen को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ में बेल आइकन को दबाइए जिससे कि मेरी नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तब तक के लिए धन्यवाद।